Hello and welcome to दोस्तों Gyan CAMPUS, आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan CAMPUS में आपका स्वागत है। आज का Video Lecture है electrical third semester 2nd year वालों के लिए। तो दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा MovingironTypeInstrument। और हमने पिछले Video Lecture में जैसा कि पढ़ा था, पिछले Video Lecture में हमने दोस्तों पढ़ा था moving type moving coil type instrument. उसमें हमने दो टाइप थे उसके पढ़े थे, पीएमएमसी और डायनेमो टाइप। तो वो Video Lecture अपलोड कर दिए गए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक और बात दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो आज की Video Lecture में दोस्तों हम पढ़ेंगे MovingironTypeInstrument। ये हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हमारा ये चैप्टर एंड हो जाएगा, कल में एंड हो जाएगा, परसों से हम नया चैप्टर इसका स्टार्ट करेंगे। तो आइए देखते हैं। MovingironType उपयंत्र को दो भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से हैं? Attraction type moving iron instrument, repulsion type moving iron instrument. ये आपके दो टाइप हो गए। तो दोस्तों पहली हेडिंग आप डालेंगे AttractionTypeMovingironInstrument। ये पिछली बार आया था 5 नंबर में कि मूविंग आयरन का अट्रैक्शन टाइप बताइए। तो आपका, आप में इसमें संरचना यानी स्ट्रक्चर, वर्किंग प्रिंसिपल, कार्य सिद्धांत, ये सब लिखना होता है विद डायग्राम। तो आइए इसको डायग्राम के जरिए समझा देते हैं, फिर थ्योरी दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, डायग्राम आपका है मूविंग आयरन टाइप का, अट्रैक्शन टाइप का। तो यह पूरा आ नहीं पा रहा स्क्रीन पे, इसलिए मैं आपको आगे पीछे करके दिखा दे रहा हूँ। ऊपर से देखिए आपका एक मीटर बने रहेगा, रीडिंग मीटर या स्केल पैमाना जिसे कहते हैं। यहाँ आपकी दो फिक्स कॉइल होंगी, एक ऊपर साइड में एक नीचे साइड। ये दोनों सप्लाई से जुड़े होंगे। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए बारी बारी से और इसको बना लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे ये पाइवोटेड कीली का टुकड़ा होता है, जो लोहे का टुकड़ा, इसको पाइवोटेड या बोलते हैं, हिंदी में कीलित बोलते हैं। तो ये इससे जो ये एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग सिस्टम होता है जहाँ से एयर पास होती है। तो ये वर्क कैसे करता है, और ये आपका क्या होता है, पॉइंटर होता है जो कि रीडिंग बताता है। वर्क कैसे करेगा, जब ये पाइवोटेड की इसमें आप सप्लाई देंगे तो करंट या वोल्टेज जो भी आप सप्लाई देंगे तो यहाँ पे ये फिक्स कॉइल में जाएगा। फिक्स कॉइल में जाएगा तो ये यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर देगा, जिसके कारण ये लोहे का टुकड़ा अट्रैक्ट होने लगता है, यानी आकर्षित होने लगता है, और आकर्षण कारण घूमने लगता है, जिसके कारण ये, ये आपका पॉइंटर घूम लगता, ये रीडिंग दिखाने लगता है, ऐसे ऐसे घूमता है। बस यही इसका काम है और कुछ इसमें नया नहीं है। तो जो इसके पार्ट्स के नेम हैं आप देख सकते हैं, आप ड्रॉ कर लीजिए और नाम लिख लीजिएगा, ठीक है।
और इसमें थोड़ा एक नीचे बैलेंसिंग वेट लटकाया रहता है, जिसके कारण ये आपका क्या करें, लोहे का टुकड़ा आयरन पीस देखिए है ना, वो बैलेंस रहे बस। तो ये आप ड्रॉ कर लीजिए स्क्रीनशॉट लेके। चलिए अब इसकी संरचना कैसे लिखनी वो आपको बताते हैं। तो संरचना पहले आप हेडिंग डालेंगे या कंस्ट्रक्शन हेडिंग इंग्लिश में डाल सकते हैं। तो लिखना क्या है, अट्रैक्शन टाइप मूविंग आयरन उपयंत्र में एक फिक्स कॉइल होती है तथा एक अंडाकार लोहे का टुकड़ा होता है जो एक पाइवोट यानी कीली पर टिका होता है। इस उपयंत्र में उसी कीली पर पॉइंटर लगा होता है। देखिए जो जो पार्ट्स अभी हमने आपको बताया वही वही आपको लिखना है कंस्ट्रक्शन में, और कुछ अलग से नहीं लिखना है। पाइवोट इस पर प्रकार होता है कि पाइवोटेड लोहे का टुकड़ा वह कुंडली के आसपास घूम सके। वो इस प्रकार आपका टुकड़ा होना चाहिए कुंडली के आसपास जो हमारा कॉइल है उसके आसपास घूम सके। आगे बढ़ते हैं। इसमें गुरुत्व संतुलन यानी ग्रेविटेशनल बैलेंस प्रकार का वायु घर्षण एयर फ्रैक्शन अवमंदन प्रणाली का प्रयोग करते हैं, यानी एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं इसी के, ये डायग्राम आप ड्रॉ कर लीजिएगा, कहीं भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई बात नहीं। MovingironTypeInstruments यानी अट्रैक्शन टाइप का है इसमें। अब वर्किंग प्रिंसिपल देख लेते हैं, क्या होता है वर्किंग प्रिंसिपल। तो वर्किंग प्रिंसिपल में आप हेडिंग डालेंगे वर्किंग प्रिंसिपल। जब मापी जाने वाली धारा या वोल्टता, वोल्टेज या करंट फिक्स कॉइल के साथ जब जोड़ा जाता है तो कॉइल चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। क्या उत्पन्न करती है? चुंबकीय क्षेत्र यानी मैग्नेटिक फील्ड, जिसके कारण कीलित या पाइवोटेड, आप कीलित लिख सकते हैं या पाइवोटेड लिख सकते हैं, लोहे का टुकड़ा कॉइल, लोहे का टुकड़ा कॉइल की तरफ आकर्षित होता है। इस कारण इस उपयंत्र यानी इंस्ट्रूमेंट को अट्रैक्शन टाइप मूविंग आयरन उपयंत्र या आकर्षण प्रकार के चल लौह कहते हैं। ठीक है, दोनों में से दोनों नाम सही हैं इसके। कुंडली द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र कुंडली में प्रवाहित होने वाली धारा पर निर्भर करती है। उसमें जो आपका कॉइल में करंट प्रवाहित होती है उस पर डिपेंड करती है। ठीक है, नेक्स्ट इसी के आगे, यदि धारा का मान कम होगा तो आकर्षण बल भी कम होगा। जैसा कि करंट कम होगा तो आपका मैग्नेटिक फील्ड कम बनेगा और अट्रैक्शन भी कम बनेगा, तो उसका अट्रैक्शन फोर्स भी कम बनेगा, यानी आकर्षण बल भी कम होगा, जिसके कारण वो कुंडली कम घूमेगी।
यदि कुंडली में प्रवाहित होने वाली धारा आई हो तो लोहे का टुकड़ा, जिसे आयरन पीस भी कहते हैं, थीटा कोण पर विक्षेपित हुआ, मान लेते हैं थीटा कोण पे विक्षेपित हुआ, तो विक्षेपण बल आघूर्ण निम्न प्रकार होगा। कि अब इसका विक्षेपण बल आघूर्ण क्या होगा? विक्षेपण बल आघूर्ण को आप टीडी से लिखेंगे, ठीक है। इसका T D equal to one by two I square D L upon D theta newton metre इसकी यूनिट हो जाएगी। ये फॉर्मूला आप लिखेंगे। आगे एक लाइन और इसमें ऐड करेंगे, तो इसमें आगे इस उपयंत्र में कंट्रोलिंग टॉर्क बैलेंसिंग वेट द्वारा उत्पन्न किया जाता है। जो आपका कंट्रोलिंग टॉर्क होता है वो कैसे होगा, तो बैलेंसिंग वेट जो हमने आपको डायग्राम दिखाया था, नीचे लटक रखा था पाइवोटेड कीली के, वो उसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, वो कौन सा है, repulsion type moving iron instrument. तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, वो आपको कल मिल जाएगी नेक्स्ट डेट में। तो वीडियो अच्छी लगी हो, ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा अगर आपकी इच्छा हो तो। और अगर दोस्तों में शेयर करेंगे तो उनका भी भला हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.